word problem on addition of time in hour इस वीडियो में हम addition of time से related कुछ word problem solve करेंगे पहला word problem है साधिया है स्पेंट 12 hours on a school trip साधिया ने एक school trip पे 12 घंटे गुजारे उसने फिर डिसाइड किया कि उसके बाद वो अपने grandparents को दादा दादी या नाना नानी को विजिट करेंगे उनके साथ उसने पांच घंटे गुजारे हमने बताना है टोटल टाइम जितना वो अपने घर से बाहिर रहे तो बारा घंटे वो trip पे रही है और पांच घंटे वो अपने grandparents के पास रही है इसका मतलब जो टोटल टाइम बाहिर स्पेंड किया है वो क्या होगा जितना trip पे time spent किया है जो की है 12 hours तो यहाँ पे लिखेंगे 12 hours के लिए मैं H लिख रही हूँ 12 hours और उसमें अगर हम plus करते हैं जितना time grandparents के साथ रहे हैं जो की है 5 hours तो यहाँ पे 12 hours में हम plus करेंगे 5 hours को तो जब 12 में 5 को plus करते हैं तो यह किसकी equal आएगा यहाँ पे plus करके देखते हैं 12 plus 5 5 ones place पे है तो इस दिए यह ones place के नीचे 5 आजाएगा 2 के नीचे 5 plus 2 7 और 1 as it is नीचे आजाएगा तो यह बन रहा है 17 hours यानि कि उसने total 17 hours घर से बाहिर गुजारे तो यहाँ पे total time में हम लिखेंगे 17 hours या सिर्फ H भी लिख सकते हैं एक और example देख लेते हैं अली is playing with his friends अली अपने दोस्तों के साथ खेल रहा है he started playing at 7 o'clock उसने 7 बजे खेलना शुरू किया he played with them for 2 hours वो उनके साथ 2 घंटों के लिए खेलता रहा what was the time when he stopped playing तो जब उसने खेलना बंद कर दिया तो उस वक्त क्या time हुआ था यह हमने find करना है अली is playing sorry यहाँ पर is नहीं आएगा यहाँ पर was आएगा अली was playing with his friends वो अपने friends के साथ खेल रहा था उसने 7 बजे खेलना शुरू किया और पूरे 2 घंटे बाद उसने खेलना बंद कर दिया अब हमने बताना है कि अब time क्या हुआ है तो इसके लिए हम क्या करेंगे हम 7 बजे में यानि की 7 o'clock में प्लस करेंगे जितने घंटे वो खेलता रहा है 7 बजे का time है 7 जो है वो hour को show कर रहा है और 00 minutes को show कर रहा है इसमें हम प्लस करेंगे 2 hours 2 h यानि hours को इस चीज़ को हम number line के जरिये से show करते हैं 7 जो time 7 बजे हैं इसको यहाँ पे लिख लेंगे 7 और उसके बाद एक एक घंटे की gap से हम time लिखते जाएंगे 7 के बाद आता है 8 और उसके बाद आता है 9 और फिर 10 और फिर आएगा यहाँ पे 11 इस number line के उपर हमने time लिखा और times के दर्मियान distance कितना रखा है 1 hour का तो क्योंकि अली ने 7 o clock पे खेलना शुरू किया था तो 7 o clock के बाद उसने 2 घंटे वो खेला है तो यह क्या हो जाएगा प्लस 1 hour और फिर प्लस 1 hour तो टोटल कितने घंटे हो गए 2 hours हो गए तो 7 के बाद यह 9 o clock पे आके उसने खेलना बंद कर दिया यहनि अगर वो 2 घंटे खेलता रहता है तो टोटल 9 o clock पे वो खेलना बंद कर देगा तो 7 o clock प्लस 2 hours is equal to 9 o clock तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं अली स्टॉप्ट प्लेइंग एट 9 o clock 9 बजे अली ने खेलना बंद कर दिया इसी तरह से हम एक और क्योश्चन देख लेते हैं यहें मारिया है 10 hours to do number of outdoor activities मारिया के पास total 10 hours हैं 10 घंटे हैं जिसमें उसने घर से बाहर मुख्तलिफ activities करनी है शी स्पेंट 2 hours preparing for them उसने 2 घंटे उन activities के लिए preparation की तयारी की how much time is she left with to do the activities अब उसके बाद उसके पास activities करने के लिए कितना time रह गया है यानि की 2 घंटे उसने preparation में लगा दी तो बाकी कितने घंटे रह गए हैं यह हमने find करना है इसके लिए हम लिखेंगे hours left जितने घंटे बाकी रह गए हैं कि यहां पर left का word use हुआ है तो left का मतलब क्या है हमने subtract करना है total में से यानि की 10 hours में से हमने subtract करना है जितना hours spent हो चुका जो की है 2 hours h का मतलब है hours तो 10 hours minus 2 hours इसको minus करेंगे तो hours left आ जाएंगे यहां पर minus करके देखते हैं 10 में से 2 को 2 को यहां पर once place के नीचे लिखेंगे तो यहां से 10 में से जब 2 को minus करेंगे तो क्या आ जाएगा 8 आ जाएगा इसका मतलब उसके पास कितने घंटे रह गए हैं 8 hours रह गए हैं अपने बाकी के activities को करने के लिए इसको हम लिख सकते हैं Maria has 8 hours left Maria के पास 8 hours रह गए हैं एक और problem देख लेते हैं Rabia spent 2 hours cleaning her room Rabia ने अपने room को साफ करने के लिए 2 घंटे लगा दिये If she finished at 8 o'clock अगर 8 बजे उसने cleaning finish कर ली, खतम कर ली What time did she start cleaning? तो हमने find करना है कि exactly किस time पे उसने cleaning start की थी कि जबकि उसने 2 घंटे cleaning की है तो 8 बजे सफाई का काम खतम हो गया है तो इसके लिए हम number line लेके आते हैं और start यहाँ पे इस तरफ से start करेंगे यानि कि जो end time है वो हमें ये रखना होगा जिस time पे finish हो गया है तो वो हम रखेंगे 8 o'clock 8 o'clock पे finish हो गया है तो हम 8 से पीछे backward counting करेंगे यहाँ पे लिखते हैं 7 8 से पीछे 7 आता है 7 से पीछे 6 11 आर के gap से हम backward counting करते जाएंगे 6 से पीछे है 5 और 5 से पीछे है 4 इसके बाद क्योंकि 8 o'clock पे उसने cleaning finish की थी और cleaning कितनी देर तक वो करती रही है 2 घंटों तक तो यहाँ से हम पीछे जाएंगे 1 hour 8 से 1 hour minus करेंगे minus 1 hour और यहाँ से minus 1 hour तो यह 1 hour के 2 jumps मिल के total कितना बनता है 2 hour के 1 jump के बराबर होता है तो जब 8 o'clock से पीछे की तरफ जाएं 2 घंटे पीछे तो यहाँ पे आता है 6 o'clock यानि कि उसने cleaning कितने बज़े स्टार्ट की थी 6 o'clock पे उसने cleaning स्टार्ट कर ली थी तो इस चीज़ को हम statement के form में लिख सकते हैं राबिया started cleaning at 6 o'clock 6 बज़े उसने cleaning स्टार्ट की थी तो 2 घंटे बाद 8 बज़े सफाई का काम खतम हो गया था तो इस तरह से हम times की addition और subtraction से related word problem solve करते हैं